नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम सीखेंगे कि हम किस प्रकार से हमारे घर का वायरिंग करते हैं, वो भी Three phase power supply का इस्तेमाल करते हुए। दोस्तों, आज के इस वायरिंग में हम Change Over Switch का भी इस्तेमाल करेंगे, यानी कि आज के इस वीडियो के द्वारा हम करेंगे house wiring, वो भी Change Over Switch के द्वारा। तो दोस्तों, यहाँ पे आप एक लेआउट देख रहे हैं। इस लेआउट में एक कॉरिडोर है, दो रूम है, एक वॉशरूम और एक किचन है। तो इन्हीं सभी रूम्स का हम करने वाले हैं वायरिंग। तो दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो हमारे रूम्स हैं, इन रूम में हमें क्या-क्या इक्विपमेंट को कनेक्ट करना है। तो देखिएगा, सबसे पहले तो हमारा जो कॉरिडोर है, कॉरिडोर में हम लगाएंगे एक एसी, जो कि single phase power supply के द्वारा चालू होगा। ठीक है, उसके बाद में हम एक फैन का इस्तेमाल करेंगे और एक बल्ब का इस्तेमाल करेंगे, यानी कि हमारे इस कॉरिडोर में एक एसी, एक फैन और एक एलईडी बल्ब का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो हमारा बल्ब और फैन है, इनको चालू और बंद करने के लिए एक स्विच बोर्ड का इस्तेमाल करेंगे। और ये जो हमारा एसी होता है, इसको हम नॉर्मल स्विच बोर्ड के द्वारा चालू नहीं कर सकते हैं, इसीलिए यहाँ पे हम एक पावर स्विच बोर्ड का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, यहाँ पे आप एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, यदि आपको आपके घर में कोई हैवी लोड चालू करना है, यानी कि जो इक्विपमेंट ज़्यादा करंट लेती है उसको पावर सप्लाई देना है, तो आप हमेशा वहाँ पे पावर सॉकेट का इस्तेमाल करिएगा, नॉर्मल सॉकेट का इस्तेमाल ना करिएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए, अब यहाँ पे जो हमारा रूम नंबर वन है, रूम नंबर वन में हम यूज़ करेंगे एक फ़ैन और एक एलईडी बल्ब। अब ये जो हमारे फ़ैन और एलईडी बल्ब है, इनको चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे हम एक स्विच बोर्ड का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद ये जो हमारा रूम नंबर वन है, इसमें किसी प्रकार के हैवी लोड को कनेक्ट करने के लिए एक स्विच बोर्ड का भी इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे जो हमारा वॉशरूम था, वॉशरूम में हम केवल एक लैम्प का इस्तेमाल करेंगे, यानी कि एक एलईडी लैम्प का इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो हमारा एलईडी बल्ब है, इस एलईडी बल्ब को चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे हम एक स्विच का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं हम रूम नंबर टू पे। जो हमारा रूम नंबर टू है, इसमें हम यूज़ करेंगे एक फैन और एक एलईडी बल्ब। अब इनको चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे हम एक स्विच बोर्ड का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए, अब ये जो हमारा किचन है, किचन में हम इस्तेमाल करने वाले हैं एक बल्ब और एक एग्जॉस्ट फैन। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो हमारा फैन और जो बल्ब है, इसको चालू और बंद करने के लिए एक स्विच बोर्ड का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें हमारा दो स्विच लगे हुए हैं।
अब यहाँ पे जो हमारा किचन है, किचन में हमें मिक्सर ग्राइंडर, फ्रिज और भी चीज़ें कनेक्ट करना होता है, तो उनके लिए हमें एक पावर स्विच बोर्ड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो हमारा किचन है, इस किचन में एक पावर स्विच बोर्ड का भी इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा घर था, घर में जितने भी इक्विपमेंट हमें कनेक्ट करने थे उन सभी इक्विपमेंट को हमने ला के रख दिए। ठीक है, अब इन सभी इक्विपमेंट को हमें कनेक्शन करना है, लेकिन यहाँ पे कनेक्शन हम करने वाले हैं Three phase power supply के द्वारा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और लास्ट तक वीडियो को देखने के बाद यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और यदि आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पे जो हम house wiring करने वाले थे वो Three phase power supply के द्वारा करने वाले थे। तो यहाँ पे हमारा जो इलेक्ट्रिक पोल होता है वहाँ से जो पावर सप्लाई आती है वो एक एनर्जी मीटर में आती है। अब यहाँ पे हम energy meter three phase power supply वाला इस्तेमाल करेंगे क्योंकि यहाँ पे हम थ्री फेज का वायरिंग कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास एक थ्री फेज एनर्जी मीटर है। अब ये जो हमारा एनर्जी मीटर है इससे पावर सप्लाई हम डायरेक्ट ले जाके घर में कनेक्ट नहीं करते हैं। इसके बीच में यहाँ पे हम एक सर्किट ब्रेकर का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे एमसीबी। ये जो हमारा एमसीबी होता है ये हमें दो प्रकार का प्रोटेक्शन देगा। पहला तो ओवरलोड का। ओवरलोड प्रोटेक्शन का मतलब ये है कि यदि आपने आपके घर में ज़्यादा लोड वाली इक्विपमेंट को कनेक्ट कर दिया या फिर किसी इक्विपमेंट में प्रॉब्लम आ गया और वो ज़्यादा करंट लेने लगता है तो उस कंडीशन में एमसीबी जो है वो पावर सप्लाई को बंद कर देगा, यानी कि पूरे पावर सप्लाई को कट ऑफ कर देगा। ठीक है, और सेकेंड प्रोटेक्शन होता है शॉर्ट सर्किट का। यदि कोई फेस वायर आपस में टच हो जाता है, यानी कि फेस टू फेस टच हो जाता है, तो उस कंडीशन में हमारा जो एमसीबी होता है वो ट्रिप हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें प्रोटेक्शन के लिए एमसीबी इस्तेमाल करना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो हमारा एनर्जी मीटर था इसमें पावर सप्लाई हमारे इलेक्ट्रिक पोल से आती है। तो जो हमारा इलेक्ट्रिक पोल होता है वहाँ से हम फेस वायर को कनेक्ट करके लाए और जो हमारा एनर्जी मीटर है उसके पहले वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिए। ये जो हमारा पहला टर्मिनल होता है वो आर फेस के लिए होता है। तो याद रखिएगा इलेक्ट्रिक पोल का जो आर फेस है उसको लाके पहले टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। अब यहाँ पे जो सेकेंड टर्मिनल है, इस सेकेंड टर्मिनल पे हमें आउटपुट पावर सप्लाई मिलता है आर फेस का। तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके एमसीबी को इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे जो थर्ड टर्मिनल है, इस टर्मिनल पे हमें वाई फेस को कनेक्ट करना है। तो हम इलेक्ट्रिक पोल से वायर को कनेक्ट करके लाते हैं और यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि तीसरे नंबर टर्मिनल पे वाई फेस को कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब ये जो हमारा फोर्थ नंबर का टर्मिनल है, इस टर्मिनल पे हमें आउटपुट पावर सप्लाई मिलेगा वाई फेस का। तो यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके एमसीबी को इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। इसी प्रकार से बी फेस को भी लाके हम कनेक्ट कर देंगे पांचवें नंबर टर्मिनल पे। अब छठवें नंबर टर्मिनल से हमें आउटपुट पावर सप्लाई मिल जाएगा बी फेस का, और जो हमारा सेवन नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई को कनेक्ट करना होता है। याद रखिएगा दोस्तों, ये जो सेवन नंबर का टर्मिनल है ये न्यूट्रल पावर सप्लाई के लिए, तो यहाँ पर हमने न्यूट्रल पावर सप्लाई कनेक्ट कर दी है। अब इसका आउटपुट टर्मिनल हमारा लास्ट वाली टर्मिनल हो जाएगी। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके एमसीबी को न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे, यानी कि एमसीबी को इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा एनर्जी मीटर था इसका कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अब इसके बारे में दोस्तों देखिए, आप चाहें तो यहाँ से वायर को कनेक्ट करके आपके घर में लोड को कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपके घर में आरसीसीबी का कनेक्शन भी जरूर करिएगा। दोस्तों जो हमारा आरसीसीबी होता है ये आपको अर्थ फॉल्ट का प्रोटेक्शन देता है। दोस्तों यदि आप जानना चाहते हो कि आरसीसीबी क्या होती है, किस प्रकार से काम करता है, तो मैंने उसके लिए एक वीडियो बनाया हूँ, उसमें बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया हूँ कि आरसीसीबी क्या होती है, कैसे काम करता है और हमें क्यों इस्तेमाल करना चाहिए। तो उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा आरसीसीबी है, इस आरसीसीबी को इनपुट पावर सप्लाई दे देते हैं इस एमसीबी के आउटपुट टर्मिनल से। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से वायर को ले जाके कनेक्ट कर देंगे आरसीसीबी के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पर हमने R phase, Y phase, B phase और न्यूट्रल सप्लाई को ले जाके आरसीसीबी को इनपुट पावर सप्लाई दे दिए। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हमारा जो house wiring है, इस house wiring में हम चेंज ओवर स्विच का भी इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे सेलेक्टर स्विच का। तो यहाँ पे हम टोटल तीन सेलेक्टर स्विच का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है दोस्तों। दोस्तों यदि आप सेलेक्टर स्विच खरीद के आपके घर में लगाना चाहते हैं तो आप प्लीज़ एक बार आपके घर के पूरे लोड को कैलकुलेट कर लीजिएगा। आप वहाँ पे देखिएगा कि आपके घर में टोटल कितना एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। उसके बाद में आप सेलेक्टर स्विच को बाय करिएगा। सेलेक्टर स्विच को बाय करते समय आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो आपका सेलेक्टर स्विच है उसका एम्पियर रेटिंग आपके पूरे घर के लोड से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। यानी कि यहाँ पे मान लीजिए आपका घर जो है इसका टोटल लोड 20 एम्पियर है, तो आप जो आपके घर में सेलेक्टर स्विच इस्तेमाल करोगे वहाँ पे मोर देन 20 एम्पियर का सेलेक्टर स्विच होना चाहिए। यानी कि आप यहाँ पे 25 एम्पियर, 30 एम्पियर, 40 एम्पियर, 50 एम्पियर का सेलेक्टर स्विच का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, ये जो हमारे सेलेक्टर स्विच है, इन सेलेक्टर स्विच में यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है आर वाई बी। यहाँ पे जो आर वाई बी लिखा हुआ है, यहाँ पे हमें क्या करना होता है, आर फेस को कनेक्ट करना होता है, यहाँ पे वाई फेस को और यहाँ पे बी फेस को कनेक्ट करना पड़ता है। उसके बाद यहाँ पे ऑफ लिखा हुआ है, इस ऑफ वाले टर्मिनल पे कोई भी वायर कनेक्ट नहीं करना होता है। लेकिन यहाँ पे आप एक टर्मिनल देख रहे हैं, ये जो हमारा टर्मिनल है ये आउटपुट पावर सप्लाई के लिए है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो हमारा सेलेक्टर स्विच है इसको इनपुट पावर सप्लाई दे देते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा आरसीसीबी है इसके इस टर्मिनल से यानी कि आर फेस वाले आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारे जो सेलेक्टर स्विच है इसके आर टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। इसके बाद वाई फेस के टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और वाई वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद में हमारा जो बी फेस का पावर सप्लाई है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा सेलेक्टर स्विच है इसके बी वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब जिस प्रकार से हमने यहाँ पे इस सेलेक्टर स्विच का कनेक्शन किए, सेम टू सेम इस सेलेक्टर स्विच का कनेक्शन कर देंगे। हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके आर फेस, वाई फेस और बी फेस का भी कनेक्शन कर देंगे। उसके बाद ये जो तीसरा सेलेक्टर स्विच है, इस सेलेक्टर स्विच का भी कनेक्शन सेम टू सेम कर देंगे, यानी कि इसको आर फेस, इसको वाई फेस और इसको बी फेस के द्वारा कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे जो हमारा सेलेक्टर स्विच है, इस सेलेक्टर स्विच से जो आउटपुट पावर सप्लाई मिलेगा, आप चाहे तो यहाँ से डायरेक्ट ले जाके आपके घर में कनेक्ट कर सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ पे एमसीबी का इस्तेमाल करिएगा, यानी कि एक टू पोल का एमसीबी और कुछ सिंगल पोल का एमसीबी इस्तेमाल करिएगा। अब यहाँ पे सिंगल पोल का एमसीबी कितना इस्तेमाल करना है वो डिपेंड करेगा आपके घर के पूरे रूम पे, यानी कि एक रूम के लिए आप एक एमसीबी का इस्तेमाल करिएगा। यहाँ पे हमने तीन एमसीबी का इस्तेमाल कर लिए। ठीक है, अब यहाँ पर हमने एक सेट बना लिए, सेम टू सेम यहाँ पे दो सेट और मैं बना लूंगा, यानी कि एक आर फेस के लिए, एक वाई फेस के लिए और एक बी फेस के लिए मैंने एमसीबी का सेट बना दिया, जिससे क्या होगा, हमारे घर के लोड को पूरा हम इक्वली डिवाइड कर सके। दोस्तों, गवर्नमेंट का एक रूल है जिसमें यह कहा गया है कि आपके घर में जितने भी लोड कनेक्ट होंगे वो सभी के सभी Three phase power supply में इक्वली डिवाइड होना चाहिए। इसीलिए आप जब भी आपके घर का वायरिंग करें तो पूरे घर में पावर सप्लाई को इक्वली डिवाइड करें। मान लीजिए कि आपके घर में टोटल नौ रूम है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, तीन रूम को आर फेस पे कनेक्ट करोगे, तीन रूम को वाई फेस पे और तीन रूम को बी फेस पे कनेक्ट करोगे। ठीक है, यानी कि हम पूरे घर के लोड को डिवाइड कर देंगे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो हमारा न्यूट्रल पावर सप्लाई है यहाँ से एक बार को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा एमसीबी है यानी कि टू पोल वाली एमसीबी है इसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा दूसरा एमसीबी है टू पोल वाली, इसको भी हम न्यूट्रल पावर सप्लाई यहाँ से ले जाके कनेक्ट कर देंगे। इसी प्रकार से इसको भी न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा एमसीबी है इसको फेज सप्लाई भी देना है, तो फेज सप्लाई के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा सेलेक्टर स्विच है इस सेलेक्टर स्विच का जो आउटपुट टर्मिनल है यानी कि ये वाला टर्मिनल, इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके एमसीबी के एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि इस एमसीबी को हम फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई दे दिए। इसी प्रकार से इस एमसीबी को भी हम फेज सप्लाई के द्वारा कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ से हमने एक वायर को कनेक्ट करके ले गए और इस एमसीबी को फेज सप्लाई दे दिए। अब इसके बाद में यहाँ से भी एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और हम इस एमसीबी को फेज सप्लाई दे देंगे। यहाँ पे हमारे तीनों एमसीबी को इनपुट पावर सप्लाई मिल गया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा फेज सप्लाई होता है यानी कि आउटपुट फेज सप्लाई, यहाँ से एक वायर को लूप करते हैं और सभी एमसीबी को यानी कि सिंगल पोल के एमसीबी को लूप कर देते हैं, जिससे कि इन तीनों एमसीबी को हमने इनकमिंग पावर सप्लाई दे दी है। अब सेम टू सेम हम इन सभी एमसीबी के लिए भी कर देंगे, यानी कि आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और सभी सिंगल पोल के एमसीबी को इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे।
इसके बाद में इन सभी एमसीबी के लिए भी सेम टू सेम कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारे सिंगल पोल के एमसीबी को फेज सप्लाई मिल गया। अब यहाँ पे जो हमारा रूम है, इस रूम में हमने एक स्विच बोर्ड का इस्तेमाल किया है और इस स्विच बोर्ड में यहाँ पे एक थ्री पिन प्लग टॉप का इस्तेमाल किया गया है। अब ये जो हमारा थ्री पिन प्लग टॉप है, इसका जो लेफ्ट हैंड साइड वाली पिन होता है, इस पिन में हमें न्यूट्रल power supply देना होता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इस थ्री पिन प्लग टॉप के न्यूट्रल वायर टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड में न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। सेम टू सेम हमने इस थ्री पिन प्लग टॉप को भी न्यूट्रल सप्लाई दे दी है। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, ये जो हमारा स्विच बोर्ड है, इस स्विच बोर्ड को हमें फेज सप्लाई देना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। हमने इस एमसीबी का इस्तेमाल करके एक वायर को कनेक्ट करके ले गए और हमारा जो स्विच बोर्ड है इसके एक स्विच के साथ कनेक्शन कर दिए। यहाँ पे आप किसी भी स्विच के साथ कनेक्शन कर सकते हो। अब यहाँ पे हमने इस स्विच को इनकमिंग power supply दे दी है। इन दोनों स्विच को भी हमें इनकमिंग power supply देना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके इन दोनों स्विच को भी इनकमिंग power supply दे देंगे। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे देखिए, ये जो हमारा सॉकेट है, इस सॉकेट को कंट्रोल करने के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसके आउटपुट टर्मिनल से, यानी कि इस स्विच के आउटपुट टर्मिनल से यहाँ से वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इस सॉकेट को फेज सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो हमारा बल्ब है, यानी कि एलईडी बल्ब है, इस एलईडी बल्ब को कंट्रोल करने के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो हमारा स्विच है, इस स्विच से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारे एलईडी बल्ब को फेज सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा ये वाली फैन है, इस फैन को कंट्रोल करने के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो हमारा स्विच है, यहाँ से डायरेक्ट वायर को ले जाके हमारे फैन को नहीं देते, क्योंकि इसके बीच में हम एक रेगुलेटर का इस्तेमाल करते हैं और रेगुलेटर के द्वारा हम फैन के स्पीड को कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारा रेगुलेटर का वायर होता है उसमें से एक वायर को ले जाके हमारे स्विच के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि रेगुलेटर के एक वायर को हमने स्विच के साथ कनेक्ट कर दिया। अब जो हमारा रेगुलेटर का दूसरा वायर होता है, उस वायर से एक वायर को लूप करके हमारा जो फैन है उसको फेज सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा बल्ब और जो फैन है, इनको न्यूट्रल power supply भी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और जो हमारा फैन है इसको न्यूट्रल power supply दे देंगे और यहाँ से एक वायर को लूप करके हमारे एलईडी बल्ब को भी न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा पावर सॉकेट है, इस पावर सॉकेट को हम इसी power supply के द्वारा कनेक्ट नहीं करेंगे। जो हमारा पावर सॉकेट होता है उनके लिए हम अलग से power supply लेके आते हैं। तो यहाँ पे जो ये वाली एमसीबी है, इस एमसीबी का इस्तेमाल करके हम ले जाएंगे power supply को और इस पावर सॉकेट के द्वारा कनेक्शन कर देंगे। दोस्तों, यदि आप जानना चाहते हो कि हमें कहाँ पे कौन से एमएम का वायर का इस्तेमाल करना चाहिए, तो दोस्तों उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हूँ। उस वीडियो में मैंने बहुत ही प्यारे तरीके से आपको एक्सप्लेन किया हूँ कि आपको लाइटिंग के लिए कितने एमएम का वायर इस्तेमाल करना है, पावर सॉकेट के लिए कितने एमएम का वायर इस्तेमाल करना है और जो मेन इनकमिंग पावर होता है उसके लिए कितने एमएम का वायर इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत ही अच्छा वीडियो है दोस्तों, एक बार जरूर आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, तो दोस्तों अब देखिए, अब यहाँ पे जो हमारा पावर सॉकेट था, इस पावर सॉकेट के स्विच में हमने इनकमिंग power supply दे दी है अलग से एक एमसीबी के द्वारा। अब ये जो सॉकेट का स्विच है, इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा सॉकेट है इसके फेस वाले टर्मिनल पे पावर सप्लाई दे देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा पावर सॉकेट था इसका भी कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे हमारे पास एक और एमसीबी है। यदि आपके घर में दूसरा रूम है तो उस रूम में भी आप इस एमसीबी का इस्तेमाल करके वायर को ले जाके कनेक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको केवल एक रूम का कनेक्शन करके दिखाया हूँ। तो यहाँ पे ये वाले एमसीबी को हम स्पेयर में छोड़ देते हैं, ठीक है। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो हमारा पावर सॉकेट है, इन पावर सॉकेट में एक मोटा वाला पिन भी होता है, ये वाली। इस मोटे वाले पिन पे हमें अर्थिंग को कनेक्ट करना होता है। तो हम क्या करेंगे, हमारा जो भी अर्थिंग है वहां से एक वायर को कनेक्ट करके लेके आएंगे और जो हमारा पावर सॉकेट है इसके मोटे वाले पिन के साथ अर्थिंग को कनेक्ट कर देंगे। जिससे बेनिफिट ये होता है कि यदि किसी प्रकार का आपके इक्विपमेंट में फॉल्ट आता है तो अर्थिंग के जरिए करंट फ्लो होकर जमीन में चली जाएगी, यानी कि आपके इक्विपमेंट को सेफ्टी प्रोवाइड हो जाएगी और आपको भी सेफ्टी प्रोवाइड हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पर हमने इस पावर सॉकेट के मोटे वाले पिन पे अर्थिंग को कनेक्ट कर दिए और ये जो हमारा पावर सॉकेट है इसको भी हम अर्थिंग के द्वारा कनेक्शन कर देते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा कॉरिडोर था इसका कनेक्शन कंप्लीट हो गया, यानी कि वायरिंग कंप्लीट हो गई। अब आते हैं हम रूम नंबर वन पे। तो ये जो हमारा रूम नंबर वन है, इस रूम नंबर वन में पावर सप्लाई देने के लिए हम इस एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो स्विच बोर्ड है इसके किसी भी एक स्विच के साथ कनेक्शन कर देंगे। तो हमने इस स्विच को इनपुट पावर सप्लाई दे दी है। अब यहाँ पे जो हमारे दो स्विच है, इन दोनों स्विच को भी इनपुट पावर सप्लाई दे देते हैं, यानी कि यहाँ से वायर को लूप कर देते हैं। अब यहाँ पे जो हमारा पावर सॉकेट है, इस पावर सॉकेट को कंट्रोल करने के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके इस सॉकेट को फेज सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा बल्ब है, इस बल्ब को चालू और बंद करने के लिए इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा एलईडी बल्ब है इसको फेज सप्लाई दे देंगे। उसके बाद ये जो हमारा फैन है, इस फैन को कंट्रोल करने के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इसके बीच में हम एक रेगुलेटर का भी इस्तेमाल करेंगे जिससे कि हम इस फैन के स्पीड को कंट्रोल कर सकें। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा रेगुलेटर है इसका जो वायर होता है उसको ले जाके हमारे स्विच के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब इस रेगुलेटर का जो दूसरा वायर होता है उसमें से एक वायर को लूप करके हमारा जो फैन है उसको फेज सप्लाई दे देंगे। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा फैन, बल्ब और सॉकेट है, इनको न्यूट्रल पावर सप्लाई भी चाहिए। तो इनको न्यूट्रल पावर सप्लाई देने के लिए ये जो हमारा टू पोल का एमसीबी है इसके आउटपुट टर्मिनल से, यानी कि जहाँ पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई मिलेगा वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इसको ले जाके हमारा जो सॉकेट है इसके लेफ्ट हैंड साइड वाली पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा पावर सॉकेट है, इस पावर सॉकेट को भी न्यूट्रल पावर सप्लाई देना होता है। तो हम यहाँ से एक वायर को लूप करके पावर सॉकेट को भी न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। दोस्तों यदि आप चाहते हो कि पावर सॉकेट को न्यूट्रल पावर सप्लाई सेपरेटली दे, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ से वायर को ले जाके हमारे इस एमसीबी के आउटपुट टर्मिनल पर डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन मैंने आपको यहाँ पे वायर को लूप कर दिया हूँ, यानी कि न्यूट्रल पावर सप्लाई कॉमन कर दिया हूँ, ठीक है।
अब यहाँ पे जो हमारा फैन और बल्ब है इनको भी न्यूट्रल सप्लाई देना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा फैन है इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे एलईडी बल्ब को भी न्यूट्रल सप्लाई देना है, तो हम यहाँ से एक वायर को लूप करके इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा वॉशरूम है, इस वॉशरूम में केवल एक एलईडी बल्ब का इस्तेमाल किया गया है। अब इनको चालू और बंद करने के लिए पावर सप्लाई चाहिए, तो पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, हमारा जो रूम नंबर वन है यहीं से एक पावर सप्लाई को लूप कर देते हैं, क्योंकि हमारा जो वॉशरूम है उसके लिए हम सेपरेट एमसीबी का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हम केवल एक एलईडी बल्ब का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और जो हमारा स्विच है इसको फेज सप्लाई दे देंगे। अब इस स्विच के आउटपुट टर्मिनल से वायर को ले जाके हमारे एलईडी बल्ब को फेज सप्लाई दे देंगे। अब इस एलईडी बल्ब को न्यूट्रल पावर सप्लाई देने के लिए यहाँ से वायर को लूप करके इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए, अब जो हमारा रूम नंबर वन है, रूम नंबर वन में जो पावर सॉकेट था, पावर सॉकेट के लिए हम अलग से एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। तो हम क्या करते हैं, ये वाला एमसीबी का इस्तेमाल कर लेंगे। तो ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटपुट टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा पावर सॉकेट है इसके स्विच के साथ पावर सप्लाई कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा स्विच है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा सॉकेट है इस सॉकेट को फेज सप्लाई दे देंगे। दोस्तों, हमारे घर का वायरिंग करने से पहले हमें घर के वायरिंग करने का जो रूल है उसके बारे में मालूम होना चाहिए, यानी कि आपको कहाँ पे पावर सॉकेट का इस्तेमाल करना है, कहाँ पे नॉर्मल सॉकेट का इस्तेमाल करना है, आपके घर में जो फैन बल्ब है उनको कितने हाइट पे कनेक्ट करना है, किस प्रकार से कनेक्ट करना है। दोस्तों उसके लिए कुछ रूल बनाया गया है, उन्हीं रूल का फॉलो करते हुए हमें house wiring करना होता है। दोस्तों यदि आप जानना चाहते हो कि कौन-कौन से रूल है तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो में मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया हूँ कि हमारे घर के वायरिंग करने के लिए हमें किन किन रूल को फॉलो करना पड़ेगा। तो उस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, उस वीडियो को भी आप जरूर देख लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड जितने भी वीडियो हैं उन सभी वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप वहां पे क्लिक करके उन वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो हमारा सॉकेट है, इन सॉकेट को हमें अर्थिंग के साथ कनेक्ट करना है। तो अर्थिंग के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और जो हमारा पावर सॉकेट है, इस पावर सॉकेट के जो मोटा वाले पिन है इसको अर्थ के साथ कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद में इस मोटे वाले पिन को भी हम अर्थिंग के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा रूम नंबर वन है इसका भी कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे हमारे पास एक और एमसीबी है जो कि हम इस पेयर में छोड़ देंगे। यदि आपके पास में और रूम है तो वहाँ पे आप इस एमसीबी का इस्तेमाल करके उनका वायरिंग कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब चलिए दोस्तों हमारा जो किचन है इसका वायरिंग कर देते हैं। तो किचन के वायरिंग करने के लिए हम इस एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा किचन है इस किचन में जो पावर सॉकेट है इसके स्विच के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो हमारा पावर सॉकेट है पावर सॉकेट को फेज सप्लाई देना है। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा स्विच है इसके आउटपुट टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और पावर सॉकेट को power supply दे देंगे। अब इसके बाद में ये जो हमारा लाइटिंग को कंट्रोल करने के लिए स्विच बोर्ड है, इसको पावर सप्लाई देना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहीं से वायर को लूप करके इन स्विच को पावर सप्लाई दे देंगे। दोस्तों मैंने यहाँ पे इसी को लूप कर दिया हूँ, आप चाहें तो दूसरे एमसीबी का इस्तेमाल करके पावर सप्लाई को ला सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा स्विच को भी हम क्या करेंगे, एक वायर को द्वारा लूप करके पावर सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा एलईडी बल्ब है, इस बल्ब को चालू करने के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करके इस एलईडी बल्ब को फेज सप्लाई दे देंगे। इसी प्रकार से इस एडजस्ट फैन को कंट्रोल करने के लिए इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ से एक वायर को लूप करके इस एडजस्ट फैन को पावर सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा किचन है, किचन में हम न्यूट्रल पावर सप्लाई को भी लेके चले जाते हैं। तो हम क्या करेंगे, हमारा जो टू पोल का एमसीबी है, इसके आउटपुट टर्मिनल से, यानी कि जहाँ पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई मिलेगा वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो पावर सॉकेट है, इसके जो पिन है, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड वाली पिन है, उसके साथ कनेक्ट कर देंगे। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा एडजस्ट फैन है ये सिंगल फेज वाली है, तो इसको हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई भी देना होता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करेंगे और इसको ले जाके एडजस्ट फैन को न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा एलईडी बल्ब है, इसको भी न्यूट्रल पावर सप्लाई देना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके एलईडी बल्ब को न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा किचन था इसका वायरिंग कंप्लीट हो गया। अब आते हैं रूम नंबर टू के वायरिंग के लिए। तो ये जो हमारा रूम नंबर टू है, इसके वायरिंग करने के लिए हम इस एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो हमारा एमसीबी है, इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले आके हमारा जो स्विच बोर्ड है, इसके किसी भी एक स्विच के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे बाकी स्विच को भी हम पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे ये जो पावर सॉकेट है, इसको हम पावर सप्लाई इस वाले स्विच के साथ कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद इस एलईडी बल्ब को कंट्रोल करने के लिए हम इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे और इस फैन को कंट्रोल करने के लिए इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इसके बीच में हम रेगुलेटर का भी कनेक्शन कर देंगे। अब हमें इस स्विच बोर्ड में न्यूट्रल पावर सप्लाई भी देना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। यहाँ पे जो हमारा एलईडी बल्ब है, इस एलईडी बल्ब को न्यूट्रल पावर सप्लाई देना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके इस एलईडी बल्ब को न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे और ये जो हमारा फैन है, इसको भी न्यूट्रल पावर सप्लाई यहाँ से कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा किचन और रूम नंबर टू है, इनमें अर्थिंग का कनेक्शन करना है। तो अर्थिंग का कनेक्शन करने के लिए यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और जो हमारा स्विच बोर्ड है, इसका जो मोटा वाला पिन है, उसमें अर्थिंग का कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर हमने इसको कनेक्ट कर दिया। इसके बाद इस पावर सॉकेट में भी अर्थिंग का कनेक्शन कर देंगे। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमारे घर का वायरिंग करते हैं, वो भी Three phase power supply का इस्तेमाल करते हुए और सेलेक्टर स्विच का इस्तेमाल करते हुए, यानी कि चेंज ओवर स्विच का इस्तेमाल करते हुए। दोस्तों यदि इस वायरिंग में यदि आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ लीजिएगा। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।